हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 12 की फिजिक्स की एक नए चैप्टर की शुरुआत करने वाले प्यारे बच्चों। आज का आज के चैप्टर का नाम है प्रकाश विद्युत प्रभाव। यहाँ से कुछ ऐसी टॉपिकें हैं जो कि आपके एग्जाम में काफी बार पूछे जाते हैं प्यारे बच्चों। जब वो टॉपिक आपका आएगा तो वो टॉपिक वहीं पर बता दिया जाएगा प्यारे बच्चों। जैसे कि इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका आता है डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, उसके बाद आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण, ये सब सारे जो टॉपिक हैं इन्हीं चैप्टर से रिलेटेड है प्यारे बच्चों। आपके एग्जाम में कई बार ये चीज पूछता है। तो आज की क्लास काफी लंबी होने वाली क्योंकि ये पूरा चैप्टर आपको दो ही पार्ट में मिलने वाले हैं, दो ही पार्ट में फुल चैप्टर समाप्त कर दिए जाएंगे प्यारे बच्चों। और तीसरा पार्ट आएगा सारे फार्मूले पे आधारित न्यूमेरिकल के लिए। तो आइए हम क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले वही काम कर लीजिए प्यारे बच्चों, यदि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ में वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। आज की क्लास की हम स्टार्ट कर लेते हैं प्यारे बच्चों। क्या चैप्टर का नाम है? प्रकाश विद्युत प्रभाव एवं द्रव्य तरंगे। शुरुआत हमारी यहाँ से होने वाली है कि जो प्रकाश होता है उसकी दो प्रकृति होती है। ये आज हम लोग नहीं पहले से जान है प्रकाश कौन सी कितनी प्रकृति होती है प्यारे प्यारे बच्चों, दो प्रकृति होती है। इसीलिए हम लोग इनको क्या कहते हैं? प्रकाश की द्वैत। कौन सी प्रकृति कहते हैं? प्रकाश की द्वैत प्रकृति। प्रकाश कण के रूप में भी चलता है, प्रकाश तरंग के रूप में भी चलता है। कण के कण के रूप में चलता है उसके लिए भी हम लोग प्रूफ कर चुके हैं, प्रकाश तरंग के रूप में भी चलता है उसके लिए भी हम लोग प्रूफ कर चुके हैं प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखिएगा, यानी मिला जुला के इस चैप्टर में हम लोग समझेंगे प्रकाश के कणात्मक प्रभाव की व्याख्या करेंगे। जो आपकी तरंग प्रकृति थी, इससे पहले हम लोगों ने प्रकाश के तरंग प्रकृति को पढ़ा था हाइगेंस वाले में। अब इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे? प्रकाश के कणात्मक प्रकृति के बारे में पढ़ेंगे। तो ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, यानी कहानी यहां से शुरुआत इस बात की हो रही है कि भैया प्रकाश के कितने, प्रकाश के दो नेचर हैं, एक नेचर है तरंग तरंग रूप में और एक नेचर है कण के रूप में। एक तरंग के रूप में है और एक किसके रूप में भैया? कण के रूप में। एक इनकी तरंग प्रकृति है, एक कण प्रकृति है। इसीलिए इन दोनों को हम लोग क्या कहते हैं? द्वैत प्रकृति। इस प्रकाश की प्रकृति को द्वैत प्रकृति कहा जाता है। अब तरंग का तरंग कैसे पता चला कि प्रकाश तरंग है? तो भैया जो घटना हुई परावर्तन, परावर्तन की घटना से, अपवर्तन की घटना से प्यारे बच्चों, परावर्तन, अपवर्तन, ध्रुवण, ये सब जो सारी घटनाएं थी ये प्रकाश के तरंग प्रकृति को प्रूफ कर रही थी। प्रकाश के तरंग प्रकृति की व्याख्या के आधार पर इनकी घटना को हम लोग समझ सकते हैं। और जब कण की बात आई तो कण की बात आई प्यारे बच्चों, तो कण के रूप में सबसे पहला था प्रकाश विद्युत प्रभाव। क्या था प्यारे बच्चों? प्रकाश विद्युत प्रभाव। फिर उसके बाद रमन प्रभाव। कौन सा था? रमन प्रभाव। कौन सा प्रभाव था प्यारे बच्चों? रमन प्रभाव था। यानी हम कह सकते हैं कि प्रकाश के कणात्मक प्रकृति को की व्याख्या करने के लिए हम लोग प्रकाश विद्युत प्रभाव, रमन प्रभाव, इन सब सारी चीजों को पढ़ें तो प्रकाश की कणात्मक प्रकृति की व्याख्या होगी और तरंग प्रकृति के लिए परावर्तन, अपवर्तन, ध्रुवण की व्याख्या की जाती है। तो इन्हीं मुद्दा को लेकर प्यारे बच्चों कि भाई प्रकाश की कणात्मक प्रकृति को व्याख्या करने के लिए हम लोग इस चैप्टर में तमाम चीजें देखेंगे। तो सबसे पहली शुरुआत होती है हमारी इस चैप्टर में सबसे पहली शुरुआत आती है, सबसे पहली हेडिंग होती है इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन क्या होता है। आपके एग्जाम में कई बार तो यह एक नंबर में प्रश्न बनता है कि आखिर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन किसे कहते हैं या कार्यफलन किसे कहते हैं। तो तमाम सारी चीजें आज बेसिक चीजों में आपको सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहली हेडिंग आती है प्यारे बच्चों, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन क्या होता है। इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन तो केवल आप एक बार डीपली से ध्यान से देख लीजिए, आपको स्वयं इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन समझ में आ जाएगा। ध्यान से देखिए इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन क्या होता है, नाम से ही आप इसको परिभाषित कर सकते हैं इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन क्या होता है। अब आप लोगों ने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि सभी परमाणुओं में मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। सभी प्रकार के परमाणुओं में क्या पाया जाता है, मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। जैसे हमने कह दिया कि ये परमाणु हो गया और ये इसका कोई नाभिक हो गया, तो भैया इस परमाणु में क्या किए जाते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। परंतु ये परमाणुओं की परिसीमा के, परमाणुओं की परिसीमा, ये क्या है प्यारे बच्चों, परिसीमा है। परमाणुओं की परिसीमा के अंदर क्या होते हैं, बंधे होते हैं। परमाणुओं के ये परिसीमा के अंदर क्या होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन भैया बंधे रहते हैं। ध्यान से सुनिएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये इलेक्ट्रॉन बंधा होता है तो इसे मुक्त इलेक्ट्रॉन क्यों कह रहे हैं। मुक्त इलेक्ट्रॉन इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये अंदर, अंदर परमाणु के अंदर किसी एक, एक, किसी एक दूसरे बल से नहीं बंधे हुए हैं, अंदर के लिए मुक्त है, अंदर स्वतंत्र, अंदर ये स्वतंत्र है भैया ना। यही चीज मैं कहने चाह रहा हूं कि परमाणुओं में मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। अब जब इस मुक्त इलेक्ट्रॉन को इस धातु के पृष्ठ से, इस पृष्ठ से बाहर निकालने की प्रक्रिया को ही इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहते हैं। एक बार मैं फिर से बता रहा हूं कि किसी धातु के पृष्ठ से, कोई भी धातु ले लीजिए, कोई भी परमाणु ले लीजिए, उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। अब मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं तो उस मुक्त इलेक्ट्रॉन को हम बाहर निकालने के लिए जो भी प्रोसेस अपनाते हैं, बाहर निकालने की क्रिया ही क्या कहलाता है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं कि किसी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन का बाहर निकलना ही इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहलाता है। इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन करने की तीन विधियां होती हैं। सबसे पहला होता है आपका तापीय उत्सर्जन, दूसरा होता है क्षेत्रीय उत्सर्जन, तीसरा होता है प्यारे बच्चों प्रकाश उत्सर्जन। लास्ट वाला ही आपके चैप्टर से रिलेटेड है। तो आइए हम ध्यान से समझते हैं कि इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन की तीन विधियां कौन-कौन सी हैं। पहला होता है तापीय उत्सर्जन। पहला कौन सा होता है प्यारे बच्चों, तापीय उत्सर्जन। कौन होता है, तापीय उत्सर्जन होता है। और सेकंड वाले में क्या आता है, सेकंड वाले में आता है क्षेत्रीय उत्सर्जन। कौन सा आता है, क्षेत्रीय उत्सर्जन ना, क्षेत्रीय उत्सर्जन। और उसके बाद थर्ड वाला कौन सा आता है? प्रकाश उत्सर्जन। क्या होता है? प्रकाश। किसी भी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन बाबू को बाहर निकालना ही इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहलाता है। इतनी बात समझ में आई। इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन करने की तीन विधियां। एक होता है तापीय उत्सर्जन। तापीय उत्सर्जन क्या होता है कि हम इस धातु के टुकड़े को लेके गए और धातु के टुकड़े को खूब गर्म कर दिए, किसी भी धातु के टुकड़े को ताप दिया तो ताप देते ही ये इलेक्ट्रॉन भैया जैसे ही ताप के द्वारा जो ऊर्जा मिल रही है, जैसे ही इलेक्ट्रॉन ये ऊर्जा ग्रहण करेगा, ये इलेक्ट्रॉन इस परिसीमा को तोड़कर इस परिसीमा से मुक्त होकर बाहर निकल जाएगा। इसे इस प्रकार की विधि को हम तापीय उत्सर्जन कहते हैं। क्या आप इतनी बात समझ पा रहे हैं कि किसी धातु के पृष्ठ से, कोई भी धातु हो, चाहे धातु हो चाहे परमाणु हो चाहे कोई भी हो, किसी भी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए, या हम दूसरे शब्दों में बोले प्यारे बच्चों कि किसी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन ताप के द्वारा हुआ हो तो वो क्या कहलाता है? तापीय उत्सर्जन कहलाता है। या हम लोग अपने देहाती लैंग्वेज में बात करें तो किसी धातु को भैया हम गर्म कर देंगे, जब किसी भी धातु को क्या किया जाता है? गर्म किया जाता है, तो गर्म किया जाता है तो उसको एक प्रकार की ऊर्जा मिलती है और ऊर्जा पाकर इलेक्ट्रॉन उस धातु के पृष्ठ से, उस धातु के मुक्त पृष्ठ से कहा जाता है बाहर आ जाता है भैया। इस विधि को हम तापीय उत्सर्जन कहते हैं। यानी हम अगर छोटी सी डेफिनेशन लिखना चाहे प्यारे बच्चों तो क्या लिखेंगे कि जब किसी धातु को ताप दिया जाता है तो धातु को में या धातु के इलेक्ट्रॉन ताप को ग्रहण करके धातु के पृष्ठ से क्या हो जाते हैं? मुक्त हो जाते हैं। इस प्रकार का उत्सर्जन तापीय उत्सर्जन कहलाता है। अगर छोटी सी डेफिनेशन देना प्यारे बच्चों तो ताप के द्वारा, ताप के द्वारा किसी धातु के पृष्ठ से, किसी धातु के पृष्ठ से, किसी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन ही, पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन ही क्या कहलाता है प्यारे बच्चों? इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन ही तापीय उत्सर्जन कहलाता है। अब हम बात आएंगे, हम सेकंड प्रकार पढ़ेंगे, क्षेत्रीय उत्सर्जन क्या होता है। क्षेत्रीय उत्सर्जन क्या होता है प्यारे बच्चों? जब हम किसी भी धातु के टुकड़े को, कोई भी धातु का टुकड़ा हो, अब ध्यान से समझिएगा, ध्यान से देखिए, हमने क्या कह दिया कि कोई धातु का टुकड़ा है, ये मान लेते हैं ये कोई धातु का क्या है, टुकड़ा है। अब इस धातु के टुकड़े को, इस धातु के टुकड़े को हम क्या कर दें, किसी प्रबल विद्युत क्षेत्र में रख दें, किसी प्रबल विद्युत क्षेत्र में क्या कर दे, रख दे, खूब ज्यादा विद्युत क्षेत्र हो वहां पर, प्रबल विद्युत क्षेत्र में किसी धातु के टुकड़े को रख दें या किसी धातु के टुकड़े पे विद्युत क्षेत्र लगा दें, बहुत ज्यादा विद्युत क्षेत्र आरोपित कर दें, तो भैया इस धातु के टुकड़े में बैठा इलेक्ट्रॉन बेचारा क्या करेगा, जब इनको बाहर से ऊर्जा कोई खींचने लगेगा, बाहर से ऊर्जा इनको मिलेगा, तो ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन बाबू इस धातु के टुकड़े से बाहर निकल आएंगे। तो इस प्रकार का जो उत्सर्जन होता है वो कौन सा उत्सर्जन कहलाता है प्यारे बच्चों, क्षेत्रीय उत्सर्जन कहलाता है। एक बार पुनः मैं रिपीट कर रहा हूं, क्या कहलाता है कि जब किसी धातु के टुकड़े के ऊपर, जब किसी धातु के टुकड़े के ऊपर प्रबल विद्युत क्षेत्र आरोपित करते हैं या प्रबल विद्युत क्षेत्र लगाते हैं, तो धातु के पृष्ठ से जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो बाहर की तरफ निकल आते हैं। इस प्रकार जो उत्सर्जन होता है वो क्षेत्रीय उत्सर्जन कहलाता है। यानी मिला जुला के विद्युत क्षेत्र के द्वारा किसी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन करने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, क्षेत्रीय उत्सर्जन कहलाता है। तो यहाँ हम परिभाषा लिख दे रहे हैं इसका, विद्युत क्षेत्र के द्वारा, विद्युत क्षेत्र के द्वारा किसी धातु के पृष्ठ से, किसी धातु के पृष्ठ से, क्या, किसी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन कराना ही या इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन ही, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन ही क्या कहलाता है प्यारे बच्चों, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन ही क्षेत्रीय उत्सर्जन कहलाता है, क्षेत्रीय उत्सर्जन कहलाता है। उम्मीद है कि आपको अभी तक तापीय और क्षेत्रीय उत्सर्जन जरूर समझ में आया होगा प्यारे बच्चों। अब हम बात करेंगे प्रकाश उत्सर्जन क्या होता है, प्रकाश उत्सर्जन क्या होता है। तो भैया ध्यान से, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रकाश उत्सर्जन क्या होता है। अब ये जो आपने धातु का टुकड़ा लिया है, ये जो धातु का टुकड़े लिए थे ना, अब फिर से एक बार हम धातु का टुकड़ा ले लेते हैं बस, और कुछ भी नहीं करना है। ये कोई धातु का क्या हो गया, टुकड़ा हो गया। चलो ये धातु का भैया टुकड़ा हो गया, मानना ही तो है, और क्या करना है, ये धातु का टुकड़ा हो गया। अब इस धातु के टुकड़े के अंदर ये इनका नाभिक हो गया, ये भैया मान लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन भैया बैठे थे इक्का दुक्का करके, ऐसे कहीं ना कहीं छुपे रुस्तम के जैसा इलेक्ट्रॉन बैठे थे। अब क्या हुआ कि इस धातु के पृष्ठ पर, इस धातु के पृष्ठ पर हम लोगों ने प्रकाश किरणें आपतित करा। प्रकाश किरणें क्या करा, आपतित करा। एक बार फिर से मैं बोल रहा हूं, जब किसी धातु के पृष्ठ पे हम लोग क्या करते हैं, प्रकाश किरण को गिराते हैं, प्रकाश किरण को आपतित कराते हैं। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो रही कि भैया कोई धातु थे, उस धातु पे हम लोगों ने प्रकाश को क्या करा दिया, आपतित करा दिया, प्रकाश को लेकर ढकेल दिए उसी पे ना, प्रकाश को उसी पे गिरा दिए प्यारे बच्चों। तो क्या करता है कि ये इलेक्ट्रॉन प्रकाश के द्वारा मिलने वाली ऊर्जा को ग्रहण कर लेता है।
ग्रहण करके ये इलेक्ट्रॉन भैया को अब क्या होने लगता है, इलेक्ट्रॉन बाहुबली बन जाता है। और बाहुबली बनने के बाद ये अपनी कक्षा को क्या कर देते हैं, छोड़ देते हैं, अपनी कक्षा को छोड़ देते हैं, अपनी कक्षा से मुक्त हो जाते हैं, धातु के पृष्ठ से बाहर निकल जाते हैं। तो इसे हम कहते हैं प्रकाश उत्सर्जन कहते हैं या प्रकाश उत्सर्जन कहते हैं। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो रही होगी प्यारे बच्चों? एक बार आप फिर से बता दीजिए, मैं एक बार फिर से बोल रहा हूं भैया, ध्यान से सुनिए। जब सूर्य की प्रकाश किरणें, जब सूर्य की प्रकाश किरणें धातु के पृष्ठ पर पड़ती हैं, धातु के पृष्ठ पे क्या होती हैं, पड़ती हैं, तो धातु के पृष्ठ पे पड़ने के पश्चात ये इलेक्ट्रॉन क्या होता है कि इनको ग्रहण कर लेता है। इलेक्ट्रॉन इनको ग्रहण करके प्राप्त ऊर्जा या इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके धातु के पृष्ठ से क्या हो जाते हैं, मुक्त हो जाते हैं, धातु के पृष्ठ से बाहर चले जाते हैं। तो इस प्रकार का उत्सर्जन प्रकाश उत्सर्जन कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं कि प्रकाश के द्वारा किसी भी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना ही प्रकाश उत्सर्जन कहलाता है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो रही होगी प्यारे बच्चों? एक बार हम फिर से रिपीट कर लेते हैं शुरू से लेके अंत तक। वीडियो काफी लंबी भले हो जाएगी, परंतु आपको समझ में आना ही हमारा मूल उद्देश्य होना चाहिए प्यारे बच्चों, तो ध्यान से देखना। चर्चा कहां से हम लोगों ने किया था कि ये लाइट होती है, प्रकाश होता है। भैया एक इंसान का जिस प्रकार डुअल नेचर, ट्रियल नेचर, बहुत तमाम प्रकार के नेचर होते हैं, उसी प्रकार ये प्रकाश बाबू के दो नेचर हैं, ये बहुत विख्यात थे। एक तो बोले गए कि प्रकाश तरंग के रूप में भी चलता है, हाइगेंस, हाइगेंस और न्यूटन, ये लोगों ने बताया कि भाई प्रकाश तरंग के रूप में चलता है। तो कुछ लोगों ने आगे बताया कि भाई प्रकाश कण के रूप में भी चलता है, प्रकाश कण के रूप में भी चलता है। तो भाई लोगों ने पूछा कि भाई आप प्रकाश को तरंग के रूप में मान रहे हैं, तो ऐसा कुछ बताइए कि जिससे लगे कि प्रकाश तरंग के रूप में चलता है। मैंने कहा कि एक इंसान है जो कि उल्टा चलता है, तो आप लोग पूछेंगे ना भैया सर जी उस इंसान का नाम तो बताइए जो उल्टा चलता है। तो उसी चीज को बताने के लिए हाइगेंस भैया या तरंग, तमाम प्रकार के जो वैज्ञानिक थे, तरंग की प्रकृति को बताने के लिए उन्होंने बोला कि जो परावर्तन होता है, अगर प्रकाश तरंग नहीं होता तो परावर्तन की घटना नहीं होती, क्योंकि जब कोई भी तरंग किसी चिकने पॉलिश या किसी पॉलिशदार सतह पे पड़ती है तो टकराने के बाद उसी मीडियम में वापस लौट जाती है। तो भैया प्रकाश भी तो ऐसे होता है कि प्रकाश जब किसी चिकने पृष्ठ पे पड़ता है, पड़ने के पश्चात उसी मीडियम में वापस लौट जाता है। तो इससे तो पता चल गया कि चलो मान लिए लोगों ने कि भाई प्रकाश में जब परावर्तन है तो प्रकाश तरंग का रूप है। भैया अपवर्तन की भी घटना केवल तरंग में ही संभव होता है। तो इस प्रकार से हम कह दिए कि प्रकाश का अपवर्तन के आधार पर प्रकाश तरंग, ध्रुवण के आधार पर प्रकाश तरंग प्रकृति का है। तो भैया जब उस बात को तो सब लोगों ने मान लिया पहले ही चैप्टर में, परंतु जब प्रकाश के कण की बात आई, बोला गया कि भाई प्रकाश किस रूप में चलता है, कण के रूप में चलता है। तो लोगों ने पूछा कि भाई आप बता दीजिए साहब जी कि प्रकाश कण के रूप में चलता है तो कैसे मान ले प्रकाश कण के रूप में चलता है।
तो कैसे चलता है कण के रूप में, उसकी व्याख्या करने के लिए लोगों ने बताया कि भाई, लोगों ने नहीं वैज्ञानिकों ने बताया कि प्रकाश वैद्युत प्रभाव, रमन प्रभाव जो है प्रकाश की कण की प्रकृति को व्यक्त करते हैं। तो उन्हीं सब की चर्चा करने के लिए हम लोगों ने इस चैप्टर को पढ़ा कि प्रकाश के कणात्मक प्रकृति की चर्चा करने के लिए प्रकाश विद्युत प्रभाव हम लोग पढ़ेंगे। तो आपके चैप्टर का वही नाम है प्यारे बच्चों। अब ध्यान से देखिएगा, तो इस चैप्टर की सबसे फर्स्ट हेडिंग थी कि इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन क्या होता है। तो मैंने डीपली में बताया कि भाई धातु के पृष्ठ से सभी धातुओं में इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। अब उन धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना ही इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहलाता है। तो ये मैंने बता दिया। तो पता चला कि इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कितने प्रकार के होते हैं, तीन। एक तापीय उत्सर्जन, एक क्षेत्रीय उत्सर्जन, एक क्या होता है, प्रकाश उत्सर्जन होता है ना। अब तापीय उत्सर्जन क्या होता है, मैंने बोला भी कि आप किसी भी धातु को गैस पे रखकर क्या कर दोगे, गर्म कर दोगे। स्टोव जैसे दूध दूध पानी उनी गर्म करते हैं, उसी प्रकार हम किसी धातु को क्या कर दे, गर्म कर दें, तो धातु के अंदर बैठा हुआ जो ये मुक्त इलेक्ट्रॉन रहता है ना, इसको ऊर्जा मिल जाती है। ऊर्जा पाते ही ये इलेक्ट्रॉन धातु के पृष्ठ से क्या हो जाते हैं, बाहर आ जाते हैं। तो हम कहते हैं कि यो, तो मैंने इस धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए धातु को ताप दिया, धातु को गर्म किया। हमने क्या किया कि धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए धातु को गर्म किया, धातु को ताप दिया। तो इस प्रकार का उत्सर्जन क्या कहलाएगा, तापीय उत्सर्जन कहलाएगा। वही तो कह रहा कि ताप के द्वारा किसी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन ही तापीय उत्सर्जन कहलाता है। अब बात आई क्षेत्रीय उत्सर्जन के क्या होता है, तो क्षेत्रीय उत्सर्जन क्या होता है कि जब कोई धातु के टुकड़े को या जब किसी धातु के टुकड़े के ऊपर प्रबल विद्युत क्षेत्र लगाया जाता है, काफी ज्यादा विद्युत क्षेत्र आरोपित करते हैं, तो क्या होता है कि उस धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन भैया बाहर निकल जाते हैं। तो इस प्रकार के उत्सर्जन को हम क्या कहते हैं, क्षेत्रीय उत्सर्जन कहते हैं। और प्रकाश उत्सर्जन क्या होता है, प्रकाश उत्सर्जन मैंने बताया कि जब सूर्य की प्रकाश किरणें किसी धातु के पृष्ठ पर पड़ती हैं तो धातु के पृष्ठ के अंदर, धातु के पृष्ठ के अंदर जो बैठे हुए इलेक्ट्रॉन रहते हैं वो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं। तो इस प्रकार की प्रक्रिया को हम प्रकाश उत्सर्जन कहते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर जी सूर्य की प्रकाश किरणें तो सभी प्रकार की धातुओं पे पड़ती हैं, तो सभी धातुओं से इलेक्ट्रॉन क्यों बाहर नहीं निकलता? तो बिल्कुल आपके पूछने का हक बनता है प्यारे बच्चों। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा तो आपको इस प्रश्न का जवाब जरूर मिल जाएगा कि, कि जब सभी धातुओं पे प्रकाश पड़ता है तो क्यों सभी धातुओं से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन नहीं होता प्यारे बच्चों। तो गाइज आपकी इस चैप्टर की नेक्स्ट हेडिंग आती है कार्य फलन। कई बार एक नंबर में पूछा गया है कि कार्य फलन से आप क्या, कार्य बहुत ही सरल और इकलौती डिफिनीशन है प्यारे बच्चों। आइए हम इनको, जब भैया ये बात हो गई कि जब किसी धातु के पृष्ठ पर, ये हो गए धातु का टुकड़ा, क्या हो गया धातु का टुकड़ा, और ये धातु के टुकड़े में बैठे हुए इलेक्ट्रॉन, जब ये बात हो ही गई कि जब किसी धातु के पृष्ठ पर प्रकाश किरण आपतित कराया जाता है तो धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ निकलने लगते हैं, इस प्रक्रिया को प्रकाश उत्सर्जन। तो लोगों ने पूछा कि ये बताइए कि क्या सूर्य की जो नॉर्मल प्रकाश किरणें पड़ रही हैं, सूर्य की नॉर्मल प्रकाश किरणें जो पड़ रही हैं, क्या उनके पड़ने से ही इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन हो जाएगा? तो इस बात का जवाब होता है प्यारे बच्चों कार्यफलन। आइए ध्यान से देखिए, जब लोगों ने आखिर पूछ लिया कि कितना प्रकाश किरणें आपतित करा दें कि इलेक्ट्रॉन वहां से उत्सर्जन होने, तो तब वहां पर यह बताया गया कि हम जब किसी धातु के पृष्ठ पे पड़ने वाली जो सूर्य की प्रकाश किरणें होती है, सूर्य की जो पराबैंगनी किरणें होती हैं, भैया एक बार फिर से मैं क्लियर कर रहा हूं कि जब किसी धातु के टुकड़े पर सूर्य की जो प्रकाश किरणें पड़ती हैं, वो प्रकाश किरणों की मात्रा अगर हम बढ़ाते जाएं बढ़ाते जाएं, यानी जितने, अब पूछ रहे होंगे कि हम कितना बढ़ाएं, तो वो डिपेंड करता है धातु के टुकड़े पे कि वो धातु किसका बना है। अब इस धातु की कुछ स्वयं की ऊर्जा होती है प्यारे बच्चों, कि जिस ऊर्जा से ये इलेक्ट्रॉन बधा होता है, जब हम उससे ज्यादा ऊर्जा देंगे तभी इलेक्ट्रॉन इससे बाहर निकलकर जाएगा। मैंने कहा कि जैसे कि इस धातु की ऊर्जा क्या होती, पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता, मतलब पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा से इस इलेक्ट्रॉन को ये बांधकर क्या करें, रखे हुए हैं प्यारे बच्चों। अब हम जैसे मानते हैं कि जितनी प्रकाश किरणें बढ़ाएंगे उतना इलेक्ट्रॉन वोल्ट बढ़ता चला। एक प्रकाश, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट प्रकाश आपतित करा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ा, दो कराया तो भी नहीं पता चला, फिर तीन कराया तो भी नहीं, चार आपतित कराया तो भी नहीं पता चला, पांचवां आपतित कराया तो भी नहीं पता चला। परंतु जैसे ही छठवां और सतवां, छठवां और सतवां प्रकाश किरणें मैंने आपतित कराया, जैसे ही किसी धातु के पृष्ठ पर छठवां या सतवां यानी आपतित होने वाली प्रकाश किरणों की मात्रा बढ़ाया तो धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलकर घूमने लगे। तो इससे हम कार्यफलन कहते हैं। और कार्यफलन धातुओं के प्रकृति पर निर्भर करता है कि धातु किसका बना हुआ है। तो प्यारे बच्चों, एक बार कार्यफलन की परिभाषा आप कैसे समझेंगे कि किसी भी धातु के पृष्ठ से, किसी भी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए, किसी भी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा ही, आवश्यक कम से कम ऊर्जा ही उस धातु का, उस धातु का कार्यफलन कहलाता है। और सभी धातुओं का कार्यफलन अलग-अलग होता है प्यारे बच्चों, और कार्यफलन को व्यक्त करने वाले दो ही चिन्ह होते हैं, एक होता है डब्ल्यू नॉट और एक होता है प्यारे बच्चों फाई not. ध्यान से देखिएगा, मैंने बता दिया कि इन्हें हम डब्ल्यू नॉट या फाई not से क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं। अब भैया इनकी जो मात्रक होती है वो भी ध्यान देना कि जो मात्रक होता है वो जूल होता है या, या इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों? इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। क्या इतनी बात आपको समझ में आई? कार्यफलन क्या होता है? एक बार मैं फिर से बता रहा हूं कि किसी भी धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जन करने के लिए, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा ही उस धातु का कार्यफलन कहलाता है। इसे ओमेगा ना, इसे डब्ल्यू नॉट या फाई not से व्यक्त करते हैं। मात्रक का होता है भैया जूल या इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। उम्मीद है प्यारे बच्चों कि अब हमारी नेक्स्ट टॉपिक आती है प्रकाश विद्युत प्रभाव। कौन सी टॉपिक आती है? प्रकाश विद्युत प्रभाव। ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चों कि अब हमारी नेक्स्ट टॉपिक आती है प्रकाश विद्युत प्रभाव। कई बार ये चीज पूछा गया है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव से आप क्या समझते हैं। ध्यान से समझना प्यारे बच्चों, प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है। अभी आपने सारा प्रोसेस वहां से पढ़ के आया जस्ट अभी आज के ही क्लास में, केवल उसी से दो एक लाइन दो लाइन पढ़ना है। आगे देखिए क्या होता है कि ये धातु हो गई, क्या हो गई प्यारे बच्चों? धातु हो गया। अब क्या होता है कि धातु में इलेक्ट्रॉन होते हैं, धातु में क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब ऐसा है नहीं कि सूर्य की प्रकाश एक प्रकाश किरणें आपतित करा दें और इस धातु से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने लगे। क्या ऐसा होता है? नहीं होता। ऐसा कभी नहीं होता कि हम किसी भी धातु के पृष्ठ पे कम प्रकाश किरणें आपतित करा दें या नॉर्मली प्रकाश किरणें आपतित करा दें तो उस धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ निकलने लगे, ऐसा नहीं होता। तो हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों कि जो आपतित होने वाली प्रकाश किरणें है, आपतित होने वाली जो प्रकाश किरणें है उसकी आवृत्ति हम बढ़ाते हैं। क्या बढ़ाते हैं प्यारे बच्चों? आवृत्ति बढ़ाते हैं। मतलब प्रकाश आवृत्ति का मतलब ये आप समझ लो प्यारे बच्चों कि ये जो प्रकाश किरणें आपतित हो रही हैं वो एक सेकंड में कई प्रकाश किरणें इस पे क्या हो जाए, आपतित हो जाए, तो उसी को हम लोग कहते हैं आवृत्ति बढ़ाना। जैसे मैंने कहा कि अभी एक सेकंड में ये तीन प्रकाश किरणें आपतित हो रही थी, अब एक सेकंड में छह प्रकाश किरणें आपतित हो रही, तो इसे हम कहते हैं आवृत्ति बढ़ाना। जब किसी धातु के पृष्ठ पे उच्च आवृत्ति का मतलब अधिक आवृत्ति का प्रकाश किरण गिरता है तो उस धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाता है, बाहर होकर निकल जाता है। उस धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाता है और प्यारे बच्चों ध्यान से समझिएगा, निकले हुए इलेक्ट्रॉन को यदि हम किसी चालक में क्या कर दे, जोड़ दे, यदि हम निकले हुए इलेक्ट्रॉन को किसी चालक में क्या कर दे, जोड़ दे, किसी परिपथ में जोड़ दे, तो इलेक्ट्रॉनों के चलने के कारण एक धारा उत्पन्न होती है जिसे हम प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। और इस प्रभाव को, प्रकाश की इस घटना को हम क्या कहते हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। प्यारे बच्चों एक बार फिर से क्लियर करते हैं, हमने दिमाग को केवल आप ध्यान से दिमाग को केंद्रित करके सुनिए कि कोई धातु है, उस धातु पर सूर्य की प्रकाश किरणें आपतित करा रहे थे उच्च आवृत्ति का। उच्च आवृत्ति का मतलब कि जितना चाहिए उतने। जब किसी धातु के पृष्ठ पे उच्च आवृत्ति का प्रकाश किरण आपतित कराया जाता है तो धातु के पृष्ठ से क्या निकल जाता है, इलेक्ट्रॉन निकल जाता है। तो धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन निकलकर किसी भी परिपथ में क्या करने लगता है, चलने लगता है, मुक्त होकर इलेक्ट्रॉन चलने लगता है, जिसके कारण एक धारा उत्पन्न होती है जिसे हम प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। और प्रकाश का यह प्रभाव प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है। तो गाइज आइए हम समझते हैं कि प्रकाश विद्युत प्रभाव को व्याख्या करने के लिए हमारे कुछ वैज्ञानिकों ने प्रयोग किए थे, उन प्रयोगों को हम लोग, तो सबसे पहला आता है हालवाक्स तथा लेनार्ड के प्रेक्षण। किसका प्रेक्षण आता है प्यारे बच्चों? हालवाक्स तथा लेनार्ड का प्रेक्षण। अब हालवाक्स और लेनार्ड एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या करने के लिए कुछ प्रयोग किए। वो प्रयोग आपके व्हाइट बोर्ड पर दिखाई पड़ रहा है प्यारे बच्चों, उन्होंने क्या प्रयोग किया था। अब उन्हीं प्रयोग को हम समझने के लिए आइए ये डायग्राम बनाया गया प्यारे बच्चों। सबसे पहले हम समझेंगे कि आखिर इस डायग्राम में उन्होंने किया क्या था। हालवाक्स ने एक नली लिया, एक नली लिया, ध्यान से समझिएगा, वो नली आपको यहां पर दिखाई पड़ रहा है प्यारे बच्चों। हालवाक्स ने एक नली लिया, एक नलिका लिया, उस नलिका में एक, एक साइड जो है, एक सिरे पर क्या कर दिए, क्या जिंक प्लेट लगा दिए और दूसरे सिरे पर भी जिंक लगा दिया। एक को उन्होंने ऋणात्मक मान लिया, एक को उन्होंने क्या मान लिया, धनात्मक मान लिया। यानी हम कह दें कि एक तरफ उन्होंने जिंक का ऋण प्लेट लगा दिया और एक तरफ उन्होंने जिंक का धन प्लेट लगा दिया। एक तरफ उन्होंने कैथोड बना दिया और एक तरफ उन्होंने क्या कर दिया, एनोड कर दिया। भैया बस इतनी बात। हालवाक्स और लेनार्ड ने अपने प्रयोग के दौरान एक नलिका लिया और उस नलिका में जिंक की दो प्लेटें लगा दी, एक कैथोड की भांति व्यवहार कर रही थी, एक एनोड की तरफ व्यवहार कर रही थी। मतलब जिंक की दो प्लेटें, एक प्लस थी, एक क्या थी, माइनस थी। अब उन दोनों प्लेटों से, उन दोनों प्लेटों से एक क्या कर दिया गया प्यारे बच्चों, बैटरी जोड़ दिया गया, एक बैटरी जोड़ दिया गया, साथ में एक धारा मापी जोड़ दिया गया कि जो धारा उत्पन्न होगा उसे हम धारा मापने के लिए, ध्यान देना, ये जो धारा मापी होती है इसका नाम होता है माइक्रोमीटर होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, माइक्रोअमीटर। क्या होता है? माइक्रोअमीटर। क्यों होता है? क्योंकि ये बहुत ही सूक्ष्म धारा माप सकती है, ज्यादा से ज्यादा धारा को मापने के लिए इसका उपयोग हम लोग नहीं करते प्यारे बच्चों। अब ध्यान से समझिए, अब हालवाक्स और लेनार्ड का परीक्षण क्या था कि हालवाक्स ने अपने प्रयोगों के दौरान जब जिंक की प्लेटों पर, ये जो जिंक है, ये जिंक की क्या थी? ऋण प्लेट थी। ये किसकी प्लेट थी प्यारे बच्चों? जिंक की प्लेट है। किसकी प्लेट थी? जिंक की प्लेट थी। अब जिंक की प्लेट क्या थी कि जब जिंक की प्लेट पर, जब जिंक की प्लेट पर सूर्य की पराबैंगनी प्रकाश किरणें आपतित कराई गई, जब सूर्य की पराबैंगनी प्रकाश किरणें जिंक की प्लेट पर आपतित कराई गई, जिंक की प्लेट पर गिराई गई, तो उन्होंने देखा कि भाई इस जिंक की प्लेट पर इस प्रकाश किरण को गिरने के कारण जो जिंक के सारे इलेक्ट्रॉन थे वो इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ उत्सर्जित हो गए और बाहर की तरफ निकलने लगे। क्या इतनी बात आपको समझ में आ रही है प्यारे बच्चों? एक बार फिर से ध्यान से देखना, एक, हर एक स्टेप को हम समझेंगे कि आखिर उन्होंने अपना प्रयोग कैसे किया था। जैसे आपको लगे कि आप प्रैक्टिकली प्रयोग कर रहे होंगे प्यारे बच्चों। उन्होंने क्या किया कि सर्वप्रथम जिंक की प्लेट पर सूर्य की पराबैंगनी प्रकाश किरणों को आपतित कराया, तो उन्होंने देखा जिंक की प्लेट से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होकर बाहर की तरफ क्या हो रहे हैं, निकल रहे हैं। प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, हमने क्या कहा कि जब जिंक की प्लेट पर सूर्य की पराबैंगनी प्रकाश किरणें आपतित कराई जाती हैं तो जिंक की प्लेट पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होकर कैथोड से एनोड की तरफ चलने लगते हैं। प्यारे बच्चों कैथोड से एनोड की तरफ जाने लगते हैं, जिसके कारण परिपथ में एक धारा उत्पन्न हो जाती है, जिसे हम क्या कहते हैं, प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। लगे हुए माइक्रोमीटर के द्वारा प्रकाश विद्युत धारा का क्या कर लिया जाता है, मापन कर लिया जाता है। इस इस प्रभाव को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। यही आपके हालवाक्स और लेनार्ड का क्या है, प्रेक्षण है प्यारे बच्चों। एक बार फिर से हम बता दे रहे हैं, हालवाक्स और लेनार्ड ने अपने प्रयोगों के दौरान यह बताया कि, अपने प्रयोगों से यह दिखाया कि, कि जब किसी धातु के पृष्ठ पर हम लोग क्या करते हैं, प्रकाश किरण आपतित कराते हैं, तो प्रकाश किरण आपतित कराने के बाद उनसे इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ निकलने लगता है, जिसके कारण परिपथ में एक धारा उत्पन्न होती है, जिसे हम प्रकाश विद्युत धारा भी कहते हैं। तो हालवाक्स और लेनार्ड ने अपने प्रेक्षण में क्या किया कि उन्होंने एक नलिका लिया, उस नलिका के एक सिरे पर जिंक की ऋणात्मक प्लेट और एक सिरे पर जिंक की धनात्मक प्लेट लगा दिया। ऋणात्मक प्लेट को कैथोड का नाम दिया, धनात्मक प्लेट को एनोड का नाम दिया प्यारे बच्चों। अब उन्होंने क्या किया कि जैसे ही, ध्यान से समझना, कैथोड और एनोड का नाम दे दिया। अब कैथोड वाली प्लेटों पर भैया, कैथोड वाली प्लेटों पर सूर्य की पराबैंगनी प्रकाश किरणों को आपतित कराया।
कैथोड की प्लेटों पर सूर्य की पराबैंगनी प्रकाश किरणें आपतित कराई और कैथोड की प्लेटों से जो इलेक्ट्रॉन थे वो उत्सर्जन होकर एनोड की तरफ चलने लगे। इस प्रकार परिपथ में एक धारा उत्पन्न हो गई जिसे प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। परंतु समस्या यहां आई प्यारे बच्चों, इनके परीक्षण में, इनके प्रयोगों में एक बात की समस्या बनी रह गई। लो क्या बनी रह गई प्यारे बच्चों, कि जब इससे लगातार लगातार इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे थे, जिंक के ऋणात्मक प्लेट से लगातार इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ निकल रहे थे, तभी तो धारा उत्पन्न हो रही थी। तो भैया एक ऐसा समय आया कि ये जो जिंक का प्लेट है, ये जो जिंक का प्लेट है ये उदासीन हो गया। क्या हो गया प्यारे बच्चों? उदासीन हो गया। तो उदासीन होने का मतलब हुआ प्यारे बच्चों, उदासीन होने का मतलब हुआ कि लगातार पराबैंगनी प्रकाश किरणें पड़ने के कारण इनसे जो इनका जो सारा इलेक्ट्रॉन था, इनका सारा इलेक्ट्रॉन बाहर की तरफ उत्सर्जित हो गया, जिसके कारण ये उदासीन हो जाता है और परिपथ में बहने वाली धारा क्या हो जाती है, बंद हो जाती है। क्यों बंद हो जाती है प्यारे बच्चों? क्योंकि इससे इलेक्ट्रॉन रह ही नहीं जाएगा तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन कहां से होगा। तो ये ये सारी समस्याएं थी इनके प्रयोग में। इनके प्रयोगों में ओनली एक समस्या था प्यारे बच्चों कि जब जिंक की प्लेट से लगातार इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन हो रहा था तो लगातार इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होने के कारण जिंक का जो प्लेट होता है वो उदासीन हो जाता है प्यारे बच्चों, और जब उदासीन हो जाता है तो उनमें इलेक्ट्रॉन नहीं रह जाते, जिसके कारण प्रकाश विद्युत धारा भी बंद हो जाती है। तो इन सब समस्याओं को दूर करने के लिए लेनार्ड और हर्ट्ज का एक प्रेक्षण आया और लेनार्ड और हर्ट्ज ने अपने प्रेक्षण के दौरान इस समस्या को क्या कर दिए, दूर कर दिए प्यारे बच्चों। तो उनके भी प्रयोगों को भी सीखेंगे, परंतु एक बार मैं फिर से पुनः इसको रिपीट कर दे रहा हूं जिससे आपकी सारी प्रकार की डाउट क्लियर हो जाए प्यारे बच्चों। क्या हुआ कि जब हर्ट्ज और लेनार्ड ने अपने प्रयोगों के दौरान एक नलिका लिया और नलिका के एक सिरे पर जिंक की ऋणात्मक प्लेट और दूसरे सिरे पर जिंक की धनात्मक प्लेट लगा दिया। जिंक की ऋणात्मक प्लेट को कैथोड नाम दे दिए और धनात्मक प्लेट को एनोड नाम दे दिए प्यारे बच्चों। अब उन्होंने क्या किया कि जिंक की ऋणात्मक प्लेट पर पराबैंगनी प्रकाश किरणें आपतित कराना स्टार्ट किया। जिंक की ऋणात्मक प्लेट पर पराबैंगनी प्रकाश किरणें उन्होंने क्या करा, आपतित करा। अब आपतित कराने के कारण धातु के पृष्ठ पे जिंक के प्लेट पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन एनोड की उत्सर्जित होकर एनोड की तरफ क्या करने लगे, चलने लगे, जिसके कारण परिपथ में एक धारा उत्पन्न हो गई जो कि कैथोड से एनोड की तरफ थी। ठीक भैया, जिसके कारण परिपथ में एक क्या उत्पन्न हो गई प्यारे बच्चों, धारा उत्पन्न हो गई। अब ये जो धारा उत्पन्न हुई इस धारा को प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। परंतु इलेक्ट्रॉनों के लगातार उत्सर्जन होने के कारण जिंक का प्लेट बहुत कम समय में ही क्या हो जाता है, उदासीन हो जाता है। जब उदासीन हो जाता है प्यारे बच्चों तो क्या होता है कि उदासीन होने के कारण इनसे इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होना बंद हो जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इनके पास रह ही नहीं जाता तो उत्सर्जन होगा कहां से, तो प-, परिपथ में बहने वाली धारा भी बंद हो जाती है। तो इन समस्याओं को हर्ट्ज और लेनार्ड ने अपने प्रयोग, हाँ, हालवाक्स और लेनार्ड ने अपने प्रयोगों के दौरान नहीं सुलझा पाए प्यारे बच्चों। तो इसी समस्या को दूर करने के लिए हम लोग पढ़ेंगे लेनार्ड और हर्ट्ज का। अब हम नेक्स्ट टॉपिक की चर्चा करेंगे, हर्ट्ज तथा लेनार्ड का प्रेक्षण क्या होता है प्यारे बच्चों। हर्ट्ज और लेनार्ड के प्रेक्षण में हालवाक्स के प्रेक्षण से केवल दो चीज अलग था प्यारे बच्चों, बाकी सारा चीज हालवाक्स के ही प्रेक्षण में जो आप लोगों ने पढ़ा वही चीज। अब इनके प्रेक्षण में अलग क्या था कि इन्होंने एक दिक् परिवर्तक जोड़ रखा था और साथ में एक विभव विभाजक रखा था और एक वोल्ट मीटर लगाया था प्यारे बच्चों, बस। अब क्यों लगाया गया था, सबसे पहला ध्यान से देखिएगा, हर्ट्ज और लेनार्ड ने अपने प्रयोगों के दौरान हालवाक्स के प्रयोग में जो अपनाए गए थे उन्हीं सारी प्रेक्षणों का उपयोग करते हुए केवल कुछ चीजों को अलग से लगाया था। एक उन्होंने दिक् परिवर्तक लगाया था और एक उन्होंने वोल्ट मीटर लगाया था प्यारे बच्चों, और वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ा था और साथ में एक विभव विभाजक लगाया था। क्यों ये सब लगाया, ध्यान से देखिएगा। लेनार्ड और हर्ट्ज ने दिक् परिवर्तक का प्रयोग इसलिए किया था प्यारे बच्चों कि दिक् परिवर्तक की सहायता से इच्छा अनुसार कैथोड को एनोड में, एनोड को कैथोड में हम बदल सकते हैं प्यारे बच्चों। ध्यान से देखिए, उन्होंने दिक् परिवर्तक का उपयोग क्यों किया, क्योंकि जब हम लोग देखें कि इससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन होकर बाहर निकलने लगे, इलेक्ट्रॉन समाप्त हो गया, तो भाई इलेक्ट्रॉन समाप्त हो गया तो अब करेंगे क्या, तो इच्छा अनुसार कैथोड को एनोड को, एनोड को कैथोड में बदलने के लिए उन्होंने अपने प्रयोगों में क्या लगा दिया, दिक् परिवर्तक लगा दिया, ठीक। और साथ में उन्होंने क्या लगाया भाई, इच्छा अनुसार वोल्टेज को बढ़ाना और घटाना, कि हमको इतने वोल्टेज की जरूरत है, इतने वोल्टेज की नहीं जरूरत है, इतना वोल्टेज मुझे चाहिए, तो भाई वोल्टेज को बढ़ाने और घटाने के लिए उन्होंने क्या लगा दिया, वोल्ट मीटर लगा दिया प्यारे बच्चों। क्या लगा दिए, वोल्ट मीटर लगा दिए। और विभव विभाजक इसलिए लगाया गया प्यारे बच्चों कि वोल्टेज को कम हो, ज्यादा हो गया तो कम करने के लिए, ज्यादा हो गए तो भी कम करने के लिए विभव विभाजक भी लगा दिए गए, जिससे कि वोल्टेज क्या हो जाए आपका बढ़ जाएगा, कहीं इस कुछ वोल्टेज इसमें आगे बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिक वोल्टेज आपका कम हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार आपका हर्ट्ज और लेनार्ड का भी प्रेक्षण था। हर्ट्ज और लेनार्ड ने अपने प्रेक्षण में उन्हीं सभी चीजों को लेते हुए प्रयोग किया जो हालवाक्स ने लेके किया था, परंतु हालवाक्स के प्रेक्षण के प्रेक्षण के दौरान दिक् परिवर्तक और विभव विभाजक और वोल्टमीटर नहीं लगा था, परंतु इन्होंने अपने प-, प्रेक्षण के दौरान दिक् परिवर्तक और विभव विभाजक और साथ में वोल्टमीटर उन्होंने प्रयोग लाया। क्यों लाए थे प्यारे बच्चों? दिक् परिवर्तक के उपयोग से इच्छानुसार एनोड को कैथोड, कैथोड को एनोड में बदला जा सकता है, और वोल्टमीटर के प्रयोग करने के अनुसार इच्छानुसार वोल्ट, वोल्टमीटर की सहायता से हम लोग क्या कर सकते हैं प्यारे बच्चों, जितना वोल्टेज की जरूरत होती है उतना वोल्टेज हम प्राप्त कर सकते हैं, यही था। और बाकी इनका प्रयोग क्या था, वही सारा चीज कि कैथोड पर उन्होंने पराबैंगनी प्रकाश किरणें आपतित कराया, जिससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन हुआ, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन का धारा स्टार्ट हुआ, भाई वो धारा प्रकाश विद्युत धारा कहलाई, ये प्रभाव प्रकाश विद्युत प्रभाव। तो जो आपने हालवाक्स में प्रयोग किया था वही प्रयोग था, ओनली केवल ये आपका चेंज हुआ था प्यारे बच्चों। इनका मैंने कार्य आपको बता दिया। उम्मीद है कि आप हालवाक्स के प्रयोगों को समझा होगा तो आप लेनार्डो हर्टज के प्रयोगों को भी आप समझ गए होंगे। उम्मीद है कि आज की क्लास में जितनी सारी चीजें मैंने आपको बताई है सारी चीजें आपको समझ में आया होगा प्यारे बच्चों। अगर कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई डाउट रह गया होगा या मैंने आपको समझाने में कहीं कमी छोड़ा होगा तो प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों। और अन्यथा आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अच्छे अच्छे टॉपिकों के साथ प्यारे बच्चों। अभी बहुत सारी टॉपिक आपकी बची हैं, तब तक के लिए आप वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए। जय हिंद, जय Bharat। Thank you all dear student.